हेलो एवरीवन, आगरा यूनिवर्सिटी में बीएड फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर का जो है एग्जामिनेशन लेने के बाद जब रिजल्ट दिया गया है स्पेशली फर्स्ट ईयर का, उसके बाद बहुत सारी चीजें जो है सामने आ रही है। ना ही ऐसा लग रहा है कि कॉपी प्रॉपरली चेक हुई है, बच्चे के मार्क्स में प्रॉब्लम है, ओएमआर शीट देखने के लिए जो दिया गया उसमें भी बहुत सारे इश्यूज आ रहे हैं। आ, जिस बच्चे का वो ओएमआर शीट है उसमें किसी और का फोटो लगा हुआ है तो नाम किसी और का चढ़ा हुआ है, अजीब अजीब तरीके के मिस्टेक्स देखने को मिले हैं। लेकिन इसी बीच में जो है री एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया जाएगा, ये चीजें क्लियर हो चुकी है। आगरा यूनिवर्सिटी से रिलेटेड एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ रहा है जो आप लोगों के लिए जानना जरूरी है और लगातार आप लोगों के बहुत सारे क्वेश्चंस जो है आगरा यूनिवर्सिटी से रिलेटेड आ रहे थे। री एग्जाम कब होगा, फॉर्म फिलअप को लेकर के, 107 को लेकर के, और साथ ही साथ में आप लोगों के जो बच्चे तीन पेपर में फेल हो रहे हैं 107 को लेकर के, उन सभी के बारे में हम इस वीडियो में भी बात करेंगे। देखो, डेली बेसिस पे वीडियो नहीं लाने का रीज़न यही है कि कुछ इन्फॉर्मेशन यूनिवर्सिटी तो देती नहीं, आपको भी पता है, चाहे कॉल करते रह जाओ फिर भी वो रिसीव ना करेगी फ़ोन और ना ही कुछ बताएगी। तो फिलहाल के लिए जो इन्फॉर्मेशन है आप लोगों के लिए जानना जरूरी है, आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करें। उससे पहले मैं बता दूं कि अगर आप लोग री एग्जामिनेशन के लिए तैयारी कर रहे हो तो बिल्कुल लग जाओ तैयारी में। एग्जामिनेशन को जो है आप लोगों को नेक्स्ट मंथ देखने को मिल सकता है, तो उसके लिए जो है नोट्स या फिर आप क्लासेस जो भी जिस भी चीज़ से आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आए वो हमारे ऐप पर, catalyst soni ऐप पर दिया गया है, आप वहां से ले सकते हो। थोड़ा सा नोट्स में, थोड़ा सा क्वेश्चंस में, जो क्योंकि ऑब्जेक्टिव ही होगा, 107 हो जाए या 103 हो, ऑब्जेक्टिव ही होने वाला है, तो थोड़ा सा हम लोगों ने उसमें मॉडिफिकेशन भी किया हुआ है, तो वो आप जा करके ले सकते हो, उससे आप तैयारी कर सकते हो, क्योंकि वो सिलेबस के अकॉर्डिंग बनाया गया। अब आउट ऑफ सिलेबस ही क्वेश्चन दे देगा तो बात ही अलग है, लेकिन वो सिलेबस के अकॉर्डिंग है तो वो आप परचेज कर सकते हैं। उसके लिए आपको हमारे ऐप पर, catalyst soni ऐप पर जाना होगा। चलिए बात कर लेते हैं कि आप लोगों को आगरा यूनिवर्सिटी से ऑफिशियल नोटिफिकेशन क्या आ रहा है। देखो, अभी 107 को लेकर के यूनिवर्सिटी कुछ नहीं बोल रही है। इसके नहीं बोलने का रीजन जो है ना, जो मैंने आपको बताया है वो यही है 107 को लेकर के, क्योंकि 107 को जब हम इंक्लूड करते हैं ना तो बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो तीन सब्जेक्ट में फेल हो जा रहे हैं। अगर वो तीन सब्जेक्ट में फेल हो गए हैं that means कि उनको जो है पूरा ईयर यानी पूरा साल उनका खराब हो गया। अब उनको फिर से जो है पूरा एग्जाम, फिर से पूरा फर्स्ट ईयर पढ़ना होगा। तो इसी को लेकर के वो सोच रही है। अब पता नहीं कब तक सोचेगी, सोचते रह जाएगी, नहीं पता है, इंफॉर्मेशन देगी भी कि नहीं ये भी नहीं पता है। लेकिन इस पर जो है मंथन जो है लगातार चल रहा है, ये भी मैं बता दूं।
107 को लेकर के जो है बच्चों से री का फॉर्म भरवा लिया गया है, री एग्जामिनेशन का फॉर्म भरवा दिया गया है, एग्जामिनेशन लेने की बात हो रही है। लेकिन इस बीच में अगर यूनिवर्सिटी ने एक कमेटी बनाया है, जो कि बताया जा रहा है कि एक कमेटी बनाया है, उस कमेटी ने अगर डिसीजन ले लिया ग्रेस मार्क्स देने का, जिसमें से ग्रेस मार्क्स आपको चार नंबर तीन नंबर जो भी दिया जाएगा, उसमें अगर आप लोगों को मिल जाता है तो बहुत सारे बच्चे पास हो जाएंगे, क्योंकि ज्यादातर बच्चे फंसे जो है एक दो नंबर से ही फंसे हैं, तो वो निकल जाएंगे। तो अभी देखो यूनिवर्सिटी अपने सोच में लगी हुई है, उसी बीच में री एग्जामिनेशन का फॉर्म फिलअप का जो है डेट निकाल दी है। तो अभी यहाँ पर जो री एग्जामिनेशन का फॉर्म फिलअप है उसका डेट आगे भी बढ़ा लिया गया है, क्योंकि अभी तक इसमें कोई भी डिसीजन नहीं लिया जा सका है। देखिए क्या लिया गया है, ये सात नवंबर का है, लेटेस्ट ही है। एतद द्वारा सूचित किया जाता है कि वर्ष 2024 के एलएलबी प्रथम, द्वितीय और तृतीय वर्ष तथा बीए एलएलबी प्रथम, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ व पंचम वर्ष एवं बीएड, दिख रहा है ना आपको, बीएड प्रथम एवं द्वितीय की पुनर्परीक्षा बैक पेपर में अर्ह अभ्यर्थियों के परीक्षा आवेदन पत्र पूरित करने की अंतिम तिथि को विस्तारित करते हुए दिनांक 25/11/2024 तक निर्धारित किया गया है, क्योंकि आप लोगों का अपडेट जो है 25 नवंबर तक फॉर्म फिलअप का दे दिया गया है। बार बार आप लोग मेरे से पूछ रहे थे कि मैम फॉर्म फिलअप का डेट क्या है, सात नवंबर था, सात ही नवंबर को ये नोटिस जारी किया गया कि भाई आप लोगों का जो है फॉर्म फिलअप का डेट आगे बढ़ाया जा रहा है और अब ये डेट आप लोग को 25 नवंबर तक हो गया है। 25 नवंबर तक री एग्जामिनेशन का फॉर्म फिल किया जाएगा। अगर आपके कॉलेज वाले या कोई भी आपको गलत इन्फॉर्मेशन देते हैं, जो कि लास्ट टाइम कर रहे थे और आप लोग हमारा वीडियो दिखा के उनको बता रहे थे कि ये नोटिस आया है, ये देख लीजिए, और वो आप लोग को बोल रहे थे नहीं दो नवंबर के लास्ट डेट है, पाँच नवंबर को लास्ट डेट है, तो ये चीजें, ये डेट अपने दिमाग में बैठा लो ताकि कोई आपको ये ना करे, क्योंकि ऑफिशियल है, ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, वेबसाइट से खुद भी जाकर के देख सकते हो। समस्त अहर छात्र छात्राएं जो उक्त परीक्षाएं हेतु आवेदन पत्र पूरित करना चाहते हो, विश्वविद्यालय की वेबसाइट www.dbrau.ac.in पर संबंधित कॉलेज के माध्यम से आवेदन पत्र पूरित करना सुनिश्चित करें। आपको कॉलेज के माध्यम से ही जो है फॉर्म फिल करना है, ये बात याद रखना। और आप लोगों का जो है री एग्जामिनेशन का फॉर्म अगर किसी का अभी तक नहीं भरा हो गया है तो भरवा लो, क्योंकि अब यूनिवर्सिटी कब तक ये इन्फॉर्मेशन देगी हमें भी नहीं पता। मैं सच बताऊं कुछ नहीं समझ में आ रहा है कि ये क्या करने वाली है। स्पेशली 107 को लेकर के उसका डिसीजन अभी तक क्लियर नहीं हुआ है। ईपीसी पेपर है, ईपीसी पेपर में तो पहला आप लोगों ने एग्जाम लिया, चलो ठीक है एग्जाम लिया तो लिया, बच्चों को फेल किया, आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन दे दिया, बच्चों को फेल किया और उसके बाद से उसी में फेल की वजह से बच्चे का पूरा ईयर खराब हो रहा है।
ये सब तो पता नहीं, ये सब इन्होंने भी नहीं सोचा था कि इस तरह से चीजें होंगी, लेकिन ये तो हो चुका है। तो अभी जो फिलहाल के लिए जो चीजें निकल कर आ रही है, क्योंकि इसका अब आप लोग का फॉर्म फिलअप का डेट 25 नवंबर कर दिया है, तो आप लोग मेरे से बार-बार एग्जामिनेशन के बारे में पूछ रहे हो कि मैम री एग्जाम कब तक होगा। तो अब इतना तो श्योर है कि री एग्जाम आप लोगों का अब दिसंबर लास्ट तक जा सकता है, पहले नहीं हो पाएगा। 25 नवंबर को form fill up last date हो रहा है, तो कम से कम 10-15 दिन तो इन लोगों को चाहिए होगा पूरा करने को। तो आप लोग अब सीटेट जो जो बच्चे देने वाले थे आराम से सीटेट दीजिए, सीटेट के बाद ही आप लोग का री एग्जामिनेशन का री एग्जाम जो है आगरा यूनिवर्सिटी का देखने को मिलेगा दिसंबर लास्ट, या मे बी ये भी हो सकता है कि ये लोग जनवरी में लेकर के चले जाए। अगर ऐसा करते हैं तो इसमें भी कोई शॉकिंग बात होगी नहीं, ये भी ये लोग कर सकते हैं। अभी जो समझ में आ रहा है, क्योंकि सिचुएशन जो कॉलेज का यूनिवर्सिटी का जो चल रहा है वो समझने में यही लग रहा है कि आप लोगों का एग्जामिनेशन थोड़ा सा अब लेट लिया जा सकता है री एग्जाम, ठीक है। तो अभी पहले री एग्जाम अगर लेट हो रहा है तो फोकस किस पे करेंगे हम, CTET पे, ठीक है। अभी और एक और चीज, एक और चीज आप लोग बार बार पूछ रहे हो कि हम री एग्जाम की तैयारी करें कैसे। देखो सबसे पहली चीज तो आप लोगों को सिलेबस कंप्लीट करना है, सिलेबस के अकॉर्डिंग जो है तैयारी करना है। उसके लिए अगर आपको नोट्स लेना है तो हमारे साइट से, हमारे आ, ये ऐप से जो है catalyst soni ऐप से आप ले सकते हो। अगर आपने पहले से अपना नोट्स बना करके रखा हुआ है तो कोई ज़रूरी नहीं है आप नोट्स लेने का, आप वहां से अपने नोट्स के थ्रू जो है प्रिपरेशन कर सकते हो। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होगा, इसमें कोई डाउट नहीं है, तो ऑब्जेक्टिव की तरह आपको प्रिपरेशन करना होगा। इसके लिए हमारा हमारे चैनल पर ऑलरेडी पहले भी क्लासेस बहुत सारे चले हुए हैं, वो भी जाकर देख सकते हो, प्रैक्टिस कर सकते हो। और जो भी बच्चे जो है क्लासेस लिए हुए हैं वो भी जाकर के आप उसको रिवाइज करेंगे। इसमें रिवीजन करना है ओनली, और कुछ नहीं है। जिनका एक पेपर में है वो एक पेपर का रिवीजन करे, जिनका दो पेपर में है दो पेपर का करे, दो ही पेपर तो करना ही है। तो पूरे अच्छी तरीके से जो है इसको खा जाओ, अच्छे से जो है दिमाग में डाल लो, यही है प्रिपरेशन का तरीका, और कुछ एक्स्ट्रा नहीं करना है इसमें आप लोगों को, ठीक है। एक और काम कर सकते हो, जो पीवाईक्यू है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस है उस सब्जेक्ट के, वो आप देख सकते हो। उसके लिए भी आप हमारे यूट्यूब चैनल पर जो क्लासेस पहले लिए गए हैं वो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहेगा, वो भी आप उसका भी यूज कर सकते हो। तो फिलहाल के लिए आगरा यूनिवर्सिटी से जो है यही इन्फॉर्मेशन आ रही है। इसके अलावा कोई और इन्फॉर्मेशन होगी तो डेफिनेटली आपको इसी चैनल के माध्यम से इन्फॉर्म किया जाएगा। Till then take care.